मित्रों, जब एक बच्चा जन्म लेता है तो जोर जोर से रोने लगता है, जैसे वो ईश्वर से पूछ रहा हो कि हे भगवान, मुझे पुनः आपने इस धरती पर क्यों भेज दिया। लेकिन ये तो विधि का विधान है, जो भी इस मृत्यु लोक में आया है एक ना एक दिन उसकी मृत्यु अवश्य होनी है, और जिसकी मृत्यु हो जाती है उसे पुनः नया शरीर लेकर जन्म लेना होता है। लेकिन विष्णु पुराण में बच्चे के जन्म लेते ही रोने का रहस्य लिखा है, तो चलिए जानते हैं क्या है वो रहस्य। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूर्या और आप सभी का इस चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आप सच में भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में लिख दीजिए जय श्री कृष्णा। दोस्तों, वैज्ञानिकों के अनुसार बच्चों के फेफड़ों में एमनियोटिक फ्लूइड भरा होता है। ये वो पानी होता है जो बच्चे को मां के गर्भ में सुरक्षित रखता है। जब शिशु का जन्म होता है तब इस पानी को फेफड़ों से बाहर निकाला जाता है ताकि वो सांस लेने में सक्षम हो सके। इसके लिए जरूरी होता है कि बच्चा जोर जोर से चिल्लाए। मित्रों, हिंदू धर्म की माने तो विष्णु पुराण के अनुसार सृष्टि की रचना के समय ब्रह्मा जी सृष्टि की रचना कर रहे थे। तब वो अपने समान एक पुत्र चाहते थे और इसके लिए वे चिंतन करने लगे। तब उनकी गोद में एक नील वर्ण का एक बालक उत्पन्न हुआ। ये बालक ब्रह्मा जी की गोद से उतरकर रोता हुआ इधर उधर भागने लगा। जब ब्रह्मा जी ने इस बालक से पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो, तब उस बालक ने कहा कि मैं कौन हूं, कहां हूं, मेरा नाम क्या है। इस पर ब्रह्मा जी ने उसे बताया कि जन्म लेते ही तुमने रोना शुरू कर दिया, इसलिए तुम्हारा नाम रुद्र है। रुद्र से पहले किसी भी बालक ने रोना शुरू नहीं किया था। रुद्र के जन्म के बाद ही बच्चों में रोने का नियम शुरू हुआ। आशा करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में लिख दीजिए जय श्री कृष्णा।